Hello guys, welcome to my channel again. My name is Abhishek. Guys हम डिस्कस करने वाले हैं एक और क्वेश्चन जो कि recursion कंसेप्ट आपका चेक करेगा, ठीक है। गेट में भी गाइस आपका ये आ चुका है question and what we are supposed to do is हमको बताना है कि आउटपुट क्या आएगा, ठीक है। हमको यहाँ पे बार बार फंक्शन कॉल्स करी हुई है, so this is a recursion concept. Guys if new to the channel मैं बताना चाहूँगा कि ये गाइस हमारी प्लेलिस्ट चल रही है what will be the output वाली, ठीक है। इसमें पाँच पाँच छः वीडियोस डल चुकी हैं, आप चेक कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी दोस्तों। And if you're new to the channel मैं बताना चाहूँगा यार कि ऐसी educational videos plus placement related videos भी मैं डालता रहता हूँ कि अमेजॉन में किस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है, प्रोसीड्योर क्या होता है, सब कुछ डिटेल में आपको मिल जाएगा। लिंक सभी चीज़ों की डिस्क्रिप्शन में आप जरूर चेक करें। एंड गाइज मेरे हर वीडियो की आपको टेलीग्राम ग्रुप पे अपडेट मिल जाएगी, ठीक है। जैसी वीडियो डलेगा तुरंत उस पर अपडेट हो जाएगी। So yes, do join my Telegram channel also. So guys now let's start this video, ठीक है। सब सिंपली गाइज हमको गिवन क्या है, देखो मेन फंक्शन है, सिंपली हमारे पास एक एरे गिवन है, ओके, उसमें कुछ वैल्यूज ऑलरेडी गिवन है। नाउ जब हम यहाँ से सिंपली जब प्रिंटफ स्टेटमेंट हमने लिखी है, यहाँ पे हम सिंपली डायरेक्टली फंक्शन कॉल कर रहे हैं एंड फंक्शन कॉल कर रहे हैं मतलब we are sending what a. अब यहाँ पे ए का मीनिंग क्या हो रहा है दोस्तों, we are sending the address of this particular array, that is इसका जो बेस एड्रेस होगा ना, मतलब जहाँ पे ट्वेल्व स्टोर होगा, हम इसका बेस एड्रेस पास कर रहे हैं। Because guys we are sending the address, यहाँ पे हमारा रिसीव क्या करेगा, पॉइंटर होना चाहिए। तो यहाँ पे सिंपली हमारा पॉइंटर हो गया, ठीक है। Simply we are having a function f and simply हम एन की वैल्यू यहाँ से सिक्स भेज रहे हैं। तो नाउ हम चेक करेंगे कि अगर हमारी गाइस एन की वैल्यू नेगेटिव है या फिर जीरो है तो simply will return what zero, हमें कुछ नहीं करना है। अगर ऐसा नहीं होता है एल्स, तो हम क्या करेंगे, we are checking what star a modulus of two is equal to equal to zero, मतलब हम उस पर्टिकुलर एलिमेंट की गाइस वैल्यू चेक कर रहे हैं कि अगर वो हमारा इवन है, है ना, इवन हम ऐसे चेक करते हैं ना, a mod two is equal to equal to zero, तो यस हम उस एलिमेंट की बात कर रहे हैं कि जो एड्रेस पे जो हमने एड्रेस भेजा है उस उस एड्रेस के अंदर जो वैल्यू रखी है, that is value at that particular address, है ना। स्टार ए मतलब क्या होता है guys, value at that particular address. अगर गाइस आपको पॉइंटर सीरीज में थोड़ा सा कंसेप्ट क्लियर नहीं है तो मैंने पॉइंटर्स की सीरीज बनाई हुई है, आप पहले उसको देख लीजिए, आपके सारे पॉइंटर्स के डाउट क्लियर हो जाएंगे, ठीक है, क्योंकि पॉइंटर का कंसेप्ट, बेसिक कंसेप्ट आपको आना चाहिए। तो ये सिनेरियो है। तो सिंपली अगर आपका इवन है तो we will return this statement, else अगर आपका ऑड होता है तो हम सिंपली ये वाला फंक्शन कॉल करेंगे, ओके। तो अब देखते हैं गाइस इसका आउटपुट क्या आ रहा है। तो बेसिक सिंपल सा सिनेरियो क्या है, एक एरे है हमारे पास, हम चेक करेंगे जो भी उसका एक एक एलिमेंट है, अगर वो इवन है तो हम ये वाला फंक्शन कॉल करेंगे, अगर वो ऑड है तो simply will return this value, okay. तो ये आपका सिनेरियो हो गया। Now guys इसका पूरा आउटपुट देखते हैं प्रॉपर। Now guys suppose हमारे पास ये एरे गिवन है, ठीक है, मैंने इसके ना एड्रेसेस लिखे ताकि इजीली आपको समझ में आ जाए concept. These are the addresses and these are the values of this particular array A, ठीक है। तो ये हमारा हो गया एरे ए। तो गाइस अब आप देख सकते हैं हमने सिंपली फंक्शन कॉल किया f with a comma six, that is हम यहाँ पे बेस एड्रेस भेज रहे हैं एरे का। तो यहाँ पे एरे गाइस ये है बेस एड्रेस मतलब पहले एलिमेंट का एड्रेस, तो हंड्रेड यहाँ पे हम पास कर रहे हैं। So we are calling the function f, okay, with the address of base address of this particular array, तो वो है हंड्रेड। तो simply we are calling function f with hundred value और यहाँ पे हम सिक्स से पास कर रहे हैं, ठीक है, सिक्स वैल्यू हमने पास करी है।
So guys simply हमारी ये वैल्यूज यहाँ पे पास हुई, okay. And now will check if n is less than equal to zero. हमारा n zero नहीं है क्योंकि यहाँ पे हमारी n की वैल्यू गाइस सिक्स है, तो सिंपली ये नहीं चलेगा, एल्स पोर्शन में हम आएंगे। Will check if star of a percentage two is equal to equal to zero. मतलब हम क्या चेक कर रहे हैं गाइस, अब देखो a का मतलब क्या हो रहा है, a means that particular address है ना, मतलब हमने जो a पास किया है जो कि इस केस में हंड्रेड है, मतलब a तो हो गया hundred, and if we say star a that is value at that particular address. मतलब अगर हम कहते हैं सिंपली a तो we are standing here outside this particular block, and when we say star a, अगर हम स्टार a बोलते हैं गाइस मतलब हम इस ब्लॉक के अंदर आ चुके हैं बेसिकली, मतलब हम इस पर्टिकुलर वैल्यू की बात कर रहे हैं, value at that particular address, okay. अगर गाइस आप पॉइंटर की सीरीज देखेंगे, अगर आपको प्रॉपरली समझना है कंसेप्ट तो पॉइंटर की सीरीज आप देख सकते हैं, ठीक है। उसमें ये स्टार ए क्या होता है, स्टार स्टार ए क्या होता है, सब कुछ डिटेल में आपको मिल जाएगा विद प्रोग्राम, छोटे छोटे से वीडियोस हैं, चार पांच होंगे, you can check that, okay. तो स्टार ए मतलब this particular value twelve, तो twelve mod two is equal to equal to zero, yes it is a even number है ना। हम यहाँ पे क्या चेक कर रहे हैं कि it is even और not, yes आपका इवन है, तो सिंपली हम ये वाली फंक्शन कॉल को एग्जीक्यूट करेंगे। ये क्या कह रहा है, star a plus that is star a क्या है गाइस आपका value at this address that is twelve, simply twelve plus f of, we are calling this function again है ना, एफ फंक्शन है, recursion हो रहा है, function is calling itself that is recursion हो रहा है आपका यहाँ पे। So simply will call this with a plus one. Now guys a अगर आपका बेस एड्रेस है, a plus one क्या होगा guys, it will point to the next element of the same type, ठीक है। अगर गाइस आपका यहाँ पे एड्रेस है one zero zero and if अगर आपका यहाँ पे एड्रेस होता वन जीरो फोर, मतलब मेरा कहने का क्या है गाइस, क्योंकि इस केस में गाइस हमारा इंटीजर आ रहा है, यहाँ पे मैंने क्या अज्यूम किया है कि कि गाइस इंटीजर जो हमारा स्पेस ले रहा है वो टू बाइट्स ईच ले रहा है ना, it depends on the system, कहीं कहीं पे फोर बाइट्स भी ले सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने अज्यूम किया है कि दो दो बाइट ले रहा है। तो अगर गाइस यहाँ पे हमारा हंड्रेड है, हंड्रेड एंड फोर होता है सपोज यहाँ पे, एंड यहाँ पे one zero eight one one two, मतलब चार चार बाइट के यहाँ पे हमारे ब्लॉक्स होते हैं। तो यहाँ पे सिनेरियो क्या होता, if a is pointing to this base address, if a हमारा बेस एड्रेस को रिप्रेजेंट कर रहा है, and guys if I say a plus one, तो मतलब वो नेक्स्ट ब्लॉक को पॉइंट करेगा ऑफ the same type, ठीक है। तो गाइस ये आपका सिनेरियो हो गया। So if we say a plus two in this particular case, because a is our base address, so a plus two का मीनिंग क्या होगा दोस्तों, a plus two means next to next block है ना, तो ये थर्टीन को पॉइंट करना स्टार्ट कर देगा। तो ये आपका सिनेरियो है। तो a plus one means guys इसका next address that is one zero two, तो सिंपली हम one zero two next address को पास कर रहे हैं, and n minus one, n की वैल्यू गाइस फाइव थी तो हम सिक्स थी, तो n minus one that is five हम पास कर रहे हैं इस फंक्शन को, एफ फंक्शन को, ओके। सो सिंपली हमारा ये हो गया, एल्स में नहीं जाएगा क्योंकि इफ का एग्जीक्यूट हो गया, and that's the end of our function, okay. फिर से गाइज क्योंकि हमारा फंक्शन कॉल हुआ है, अब हम इसको सॉल्व करते हैं। तो we are sending what, n की वैल्यू हमने यहाँ पे फाइव भेजी है, ओके राइट। तो n is less than equal to zero, condition false हुई, फिर से आपका एल्स में आएगा। फिर से हम चेक करेंगे if this particular value जो कि इस पर्टिकुलर एड्रेस पे है वन जीरो टू पे, ये हमारी इवन है कि नहीं। एड्रेस है गाइज हमारा one zero two and star a means value at that particular address that is seven, seven mod two is equal to zero, no, क्यों, क्योंकि ये ऑड हो गया आपका, तो ये नहीं चलेगा, एल्स में आएंगे हम। तो simply will return what star a that is value at that particular address, मतलब सेवन प्लस आपका फंक्शन कॉल फिर से होगा, देखिए, ठीक है। फंक्शन कॉल मतलब हम इसी फंक्शन को कॉल कर रहे हैं, फिर से Recursion कंसेप्ट आ गया। नाउ हम क्या कर रहे हैं गाइस, ए प्लस वन, मतलब इस फंक्शन कॉल की गाइस हम बात कर रहे हैं तो हमारा इस फंक्शन कॉल में ए की वैल्यू क्या हो गई गाइस, वन जीरो टू, है ना, क्योंकि जब हम फंक्शन कॉल कर रहे हैं तो एफ में ए और एन की वैल्यू है। तो इस फंक्शन कॉल की जब हम बात करते हैं गाइस तो ए कौन सा एड्रेस बता रहा है फिलहाल के लिए, डिनोट कर रहा है that is one zero two. तो ए हमारा फिलहाल ये वाला एड्रेस डिनोट कर रहा है। Now we are saying guys a plus one, मतलब इसके नेक्स्ट वाले ब्लॉक की हम बात कर रहे हैं। तो सिंपली जब हम फंक्शन कॉल कर रहे हैं गाइस तो वन जीरो टू के बाद हमारा नेक्स्ट एड्रेस कौन सा आ रहा है, वन जीरो फोर। तो simply we are calling what, one zero four यहाँ पे आ गया and then n minus one, n की वैल्यू आपकी फाइव थी तो सिंपली फाइव माइनस वन आपकी फोर हम पास कर रहे हैं। तो आपका ये सिनेरियो हो गया गाइस। ओके, फिर से आपका फंक्शन कॉल होगा ऊपर। Now again will further solve this, हम चेक करेंगे कि हमारी एन की वैल्यू जीरो तो नहीं है या फिर कम तो नहीं है, नहीं फोर है। Okay, will not enter here. Else portion में चलेंगे, will check if star of a mod two is equal to equal to zero, मतलब आपकी वैल्यू जो इस एड्रेस पे है इवन है कि नहीं है। वन जीरो फोर पे आपकी जो वैल्यू है thirteen, this is not even, तो सिंपली आपका ये वाला केस नहीं चलेगा दोस्तों। एल्स पोर्शन में जाएंगे, फिर से रिटर्न क्या करेगा, star a, that is value at this particular address, जो कि आपकी हो गई गाइस थर्टीन प्लस फिर से हम फंक्शन कॉल कर रहे हैं, देखिए function of function call of a plus one, that is the next address, ठीक है। So guys we are talking of this particular address, तो ए प्लस वन क्या होगा इसके हिसाब से नेक्स्ट एड्रेस, ओके, मतलब address of the next block, तो यह हो गया आपका वन जीरो सिक्स। तो सिंपली गाइस हम नेक्स्ट ब्लॉक का एड्रेस पास करेंगे वन जीरो सिक्स और एन माइनस वन, एन की वैल्यू आप फिर से एक कम कर देंगे, तो फोर थी तो गाइस एक और कम हो गई, four minus one that is three, तो ये हो गया आपका सिनेरियो। Now guys हमको एफ की वैल्यू जो है कैलकुलेट करनी है फिर से, ठीक है। हमने फंक्शन कॉल किया, वन जीरो सिक्स एड्रेस पास किया और एन की वैल्यू है थ्री, थ्री जीरो से कम नहीं है, ये हमारा यहाँ पे नहीं जाएगा, एल्स पोर्शन में आएगा। Again will check star a mod two is equal to equal to zero, one zero six पे कौन सी वैल्यू guys four, yes four mod two is equal to equal to zero, condition आपकी बिल्कुल ट्रू है। वाई चार को आप दो से डिवाइड करोगे तो कंप्लीटली डिविजिबल होगा, तो रिमाइंडर कुछ नहीं आएगा। तो फिर से हम गाइस ये वाला जो है स्टेटमेंट चलेगा हमारा, ओके राइट। तो star a that is value at that particular address, ठीक है। हम इस एड्रेस की बात करेंगे वन जीरो सिक्स की, तो value at this particular address क्या होगा फोर, तो simply four plus again we are doing a function call f of a plus one. अब ए क्योंकि आपका गाइस इस एड्रेस को रिप्रेजेंट कर रहा है for this particular function call, okay right, तो सिक्स वन जीरो सिक्स आपका हो गया ए, ए प्लस वन क्या होगा इस नेक्स्ट एड्रेस, तो वन जीरो एट आपका हो जाएगा यहाँ पे। We are sending the next address and n minus one, n की वैल्यू आप डिक्रीमेंट कर देंगे टू हो जाएगी। सिंपली अगेन इस फंक्शन को हम सॉल्व करेंगे गाइस, इस फंक्शन कॉल को सॉल्व करेंगे। Now again we will check if n is equal to equal to zero, नहीं आपका नहीं है तो फिर से ये आपका फंक्शन कॉल में यहाँ नहीं जाएगा, एल्स पोर्शन में जाएगा। फिर से हम चेक करेंगे if star a mod two is equal to equal to zero, one zero eight पे जो हमारी वैल्यू है that is eleven, even नहीं है फॉल्स, तो ये वाला नहीं चलेगा स्टेटमेंट, एल्स में आएगा। Will say what star a that is value at this particular address, जो कि आपकी इलेवन है दोस्तों, minus function call again a plus one, ठीक है। ए इसको पॉइंट कर रहा है तो ए प्लस वन मतलब अगला address one one zero and then n minus one, n की वैल्यू हो जाएगी guys two minus one that is one, okay right.
सो गाइज ये हमारा सिनेरियो हो गया। अब गाइज जब हमने एल्स पोर्शन किया था, यहाँ पे एक छोटी सी मिस्टेक हुई है, यहाँ पे हमारा नेगेटिव है, ठीक है, यहाँ पे प्लस था, यहाँ माइनस था। तो सिंपली जहाँ पे भी हमारे ऑड नंबर आए थे that is thirteen and seven, तो यहाँ पे हमारा नेगेटिव साइन हो जाएगा गाइज, ठीक है। तो यहाँ पे माइनस आएगा, इस चीज़ को आप करेक्ट कर लीजिए, एंड यहाँ पे हमारा माइनस साइन आएगा, ठीक है। तो जब भी हमारी ये वाली फंक्शन कॉल हो रही थी गाइस, तो यहाँ पे हमारा स्टार ए माइनस है, ठीक है, मैंने यहाँ पे प्लस लिख दिया था, इसको आप करेक्ट कर लीजिए। वही सिनेरियो है, कुछ नहीं है, बस यहाँ पे साइन चेंज होता है, ओके राइट। साइन कैसे आ रहा है गाइस मैं बता देता हूँ, फिर भी it might happen कि कंफ्यूजन हो जाए किसी को। तो जैसे कि सपोज गाइस हमारा इस वाले फंक्शन कॉल की हम बात करते हैं, ठीक है। तो वन जीरो टू पे हमने आपका एड्रेस भेजा था and simply we were checking what, यहाँ पे हमने वन जीरो टू पास किया, एन की वैल्यू जीरो नहीं थी तो यहाँ पे हमने एंटर नहीं किया। एल्स पोर्शन में हम गए थे, हमने चेक किया star a mod two is equal to equal to zero, मतलब वन जीरो टू पे जो हमारी वैल्यू है सेवन, ये हमारी इवन नहीं है तो यहाँ नहीं गया था, एल्स पोर्शन में गया था, राइट। तो star a that is value at this particular address, तो आपका यहाँ पे आ गया सेवन, then minus है यहाँ पे, तो सिंपली बस यहाँ पे माइनस आ जाएगा। Then again आपका function call a plus one मतलब next address one zero four and then n minus one four. तो गाइस यहाँ पे आपका आ जाएगा नेगेटिव, ठीक है, मतलब स्टार जहाँ पे भी आपका ऑड वैल्यू था बस यहाँ पे आपका नेगेटिव आ जाएगा। तो यहाँ पे seven minus this, thirteen minus this, फिर उसके बाद यहाँ से कंटिन्यू करते हैं। फिर से गाइस हमने फंक्शन कॉल करी, ठीक है, वन वन जीरो और वन पास किया, n is again not zero, not equal to zero. फिर से हम एल्स पोर्शन में जाएंगे, फिर हम चेक करेंगे गाइस इवन है कि नहीं वैल्यू, वन वन जीरो पे सिक्स, येस हमारा इवन वैल्यू है, तो हम सिंपली रिटर्न करेंगे guys value of a that is star a is six, तो सिंपली हमारा सिक्स रिटर्न होगा plus function call of a plus one. अब गाइस इसके आगे मतलब हमारी मेमोरी में तो स्पेस हो गई ना, तो एक सौ बारह करके हमारे अलग अलग ब्लॉक्स होंगे। तो simply will check what n minus one, फिर से हम वैल्यू यहाँ पे भेजेंगे one one two and n minus one, one minus one that is zero. तो अब गाइस आप देख सकते हैं जैसे ही हमारे यहाँ पे पास करेंगे n is less than equal to zero, condition true हुई तो रिटर्न जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा सिंपली इस फंक्शन कॉल का आंसर क्या आ गया, जीरो आ गया, ठीक है। सो गाइस इस फंक्शन कॉल का आंसर हमारा आ गया जीरो, क्योंकि हमारी एन की वैल्यू हो गई थी जीरो। तो six plus zero is six and यहाँ पे हमारी ऊपर वैल्यू जाएगी सॉल्व होके सिक्स, ठीक है। तो ये हमारी वैल्यू क्या हो गई six. Eleven minus six guys आपका क्या होगा फाइव, ठीक है। तो इस पूरे फंक्शन कॉल की वैल्यू आपकी क्या हो जाएगी फाइव। एंड गाइस आपका फोर प्लस फाइव कितना हो जाएगा नाइन, तो इस वाली पूरी फंक्शन कॉल की वैल्यू हो गई है नाइन। थर्टीन माइनस नाइन आपका गाइस हो गया फोर, तो सिंपली इस पूरी फंक्शन कॉल की वैल्यू आपकी हो गई है four, okay. Then seven minus four आपकी वैल्यू हो गई थ्री, तो इस पूरी फंक्शन कॉल की आपकी वैल्यू क्या हो गई गाइस थ्री हो गई। And twelve plus three is what fifteen, तो सिंपली इसका टोटल वैल्यू जो है इस फंक्शन कॉल की वैल्यू हो गई, that is ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। तो जब हमने गाइस ये फंक्शन कॉल किया यहाँ से print f percentage d and this particular value, तो हमारा पूरा सॉल्व होने के बाद आंसर क्या आ रहा है फिफ्टीन आंसर आ रहा है। तो सिंपली गाइस हमारा आउटपुट क्या प्रिंट कर देगा fifteen, okay. So this will be our answer. So guys ये आपका सिनेरियो था Recursion का, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गेट में इस टाइप के सिंपल से ट्रिकी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बस गाइस ये कंसेप्ट है कि थोड़ा सा टाइम लग सकता है। अब गाइस जब आप प्रैक्टिस करोगे ना तो आप ओरली भी कर सकते हो। कैसे कर सकते हो देखो, जैसे सपोज आपने यहाँ पे एरे देखा और आपने देखा कि हम बेस एड्रेस पास कर रहे हैं, तो सिंपली इसमें हो क्या रहा है आप जस्ट गौर कीजिए कि हम वैल्यू चेक कर रहे हैं, वैल्यू एट एड्रेस अगर आपकी इवन है तो सिंपली बस इसको कॉल कर रहे हैं, ऑड है तो ये कॉल कर रहे हैं। और इसमें भी हो क्या रहा है देखिए ध्यान से, स्टार है मतलब हम उस वैल्यू को गाइस ले रहे हैं और उसमें हम अगले ब्लॉक का एड्रेस पास कर रहे हैं ना। ए अगर इसको पॉइंट करा तो ए प्लस वन मतलब नेक्स्ट ब्लॉक, तो सिंपली नेक्स्ट ब्लॉक को हमने पास किया और एन की वैल्यू हम डिक्रीमेंट करते गए, मतलब हम एक एक ब्लॉक को चेक करते जा रहे हैं और हम चेक कर रहे हैं कि अगर इवन है तो फिर उसका सम करो, ऑड है तो उसको माइनस कर दो, ठीक है। तो डायरेक्टली अगर हम इसका आंसर निकालना चाहें विदाउट these function calls तो कैसे होगा, देखो इनिशियली हमने वैल्यू भेजी हंड्रेड, ठीक है। तो हमने चेक किया हमारा इवन है कि नहीं, यस हमारा इवन है, तो सिंपली हमने कहा value at that address that is twelve plus, simply हमने नेक्स्ट ब्लॉक में फंक्शन कॉल कर दिया। फंक्शन फिर हमने चेक किया कि वैल्यू हमारी इवन है कि नहीं, नहीं है, तो हमने सिंपली ये वाला लगा दिया स्टार ए that is हमारा आ गया सेवन माइनस, फिर से हमने ये फंक्शन कॉल करी गाइस, इसमें हम चेक करेंगे अगले वाले ब्लॉक को हम भेज रहे हैं तो हम चेक करेंगे कि थर्टीन हमारा इवन है कि ऑड है। सिंपली हमारा इवन नहीं है ऑड है, फिर से हम ये वाली स्टेटमेंट चला देंगे थर्टीन माइनस, अगेन हम फंक्शन कॉल करेंगे गाइस, हम फोर की वैल्यू चेक करेंगे क्योंकि हमारा गाइस इवन है तो सिंपली ये वाली फंक्शन कॉल चलेगी, तो इसमें हम अपना ये वैल्यू चला देंगे star a that is four, then function plus, then हम फंक्शन कॉल की value function that is guys हम नेक्स्ट ब्लॉक का एड्रेस भेज रहे हैं तो सिंपली इस वाले ब्लॉक का एड्रेस हो जाएगा। फिर हम चेक करेंगे कि इलेवन हमारा ऑड है क्या या फिर इवन है, तो क्योंकि हमारा ऑड है तो सिंपली ये वाली हमारी फंक्शन कॉल में ये वाली वैल्यू चलेगी star a that is eleven, तो यहाँ पे गाइस हमारा हो जाएगा इलेवन, then minus, ठीक है माइनस, इसके बाद मैं यहाँ कंटिन्यू कर रहा हूँ आगे, फिर हमारी फिर से फंक्शन कॉल हो गई गाइस। तो हम चेक करेंगे कि गाइस ये हमारा इवन है कि ऑड है, क्योंकि ये हमारा इवन है राइट, तो सिंपली हम ये वाला कॉल करेंगे star a that is six plus हमारा फंक्शन कॉल फिर से जो हमारा होगा, इसमें हमारी वैल्यू क्या होगी गाइस नेक्स्ट ब्लॉक की वैल्यू। अब because next block में कुछ है ही नहीं, that is N की वैल्यू आपकी यहाँ पे वन थी तो वन माइनस वन जीरो होगा, तो यहाँ पे हमारा आप सिंपली रिटर्न जीरो हो जाएगा, ओके। तो ये आपका हो गया जीरो एंड then ये सारे हमारे blocks close. Now will simply solve these blocks, इससे हमारा आंसर आ जाएगा गाइस सिक्स प्लस जीरो आपका हो गया सिक्स, ठीक है। इलेवन माइनस सिक्स आपकी वैल्यू क्या हो जाएगी guys five, then four plus five आपका हो गया नाइन, ठीक है, यहाँ तक हम सॉल्व कर चुके हैं, नाइन आ गया। Then thirteen minus nine आपका क्या होगा गाइस फोर हो जाएगा, है ना। Then seven minus four आपका हो जाएगा three and twelve plus three is fifteen. तो इसको पूरे को सॉल्व करके फिफ्टीन ही आंसर आ गया। तो ओरली भी ओरली भी गाइज आप आंसर आराम से निकाल पाओगे, थोड़ी सी प्रैक्टिस की बस ज़रूरत है। बट अगर आपके गेट एग्जाम में या फिर कहीं पे भी क्वेश्चन आता है तो I would suggest you, recommend करूंगा यार, थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम लगेगा, बस पच्चीस तीस सेकंड आप इसी तरीके से करें ताकि आपकी मिस्टेक होने की कोई चांस ही ना हो, ठीक है। एंड गाइज मैं एक इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाहूँगा, हमारे Telegram channel है, ठीक है, उसको आप जरूर ज्वाइन करें, उसमें आपको हर वीडियो की लिंक जरूर मिल जाएगी, तुरंत जैसी वीडियो डलेगा तुरंत उसमें अपडेट मिल जाएगी। And guys social media platforms पे भी आप फॉलो कर सकते हैं, Instagram पे abhishek dit नाम से सर्च कर सकते हैं। एंड गाइस बाकी सारे सोशल मीडिया वेबसाइट्स की आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। And guys do subscribe to my YouTube channel. Thank you so much.